कीत में सुना हम इंसान अंधेरे में है काई का अंधेरा आज तो दुनिया समझती है कि हम बहुत रोशनी में है इतनी रोशनी में है चांद तक जा सकते हैं आज मनिश क्या नहीं कर सका है तो यह सभी बातों को मनिश समझते हैं बहुत रोशनी आगये हैं और हमारी दुनिया तो बहुत अभी रोशनी की और चली जा रही है पर अंतु इधर तो गीतों में कहते हैं अंधेरे में हैं अगर ऐसी बातें नहीं है तो तो ऐसे गीतों को तो गवर्मेंट को बंद करादे ना चाहिए अगर अंधेरा का एका है रोजने में बहुत पर दो नहीं कि अंधेरा है किस बात का जिस चीज के लिए इतनी इतनी खोजनाओं में जाकर करके आज जान सितारों तक का जाने का मनुष अपने में हिमत लगाई है और जो चीज चाहिए लाइफ में वो नहीं पा रहे तो जो चीज चाहिए जिसके बनाने के लिए और जिस प्रापती के लिए कितने इतनी सभी खोजना है इतना इतना सा बहां समस्य आ जा oldest मनिश को कोई प्रापती रहे सुख और शान्ती की हा लेकन उसी चीज को खोजते खोजते भले इतने ताकत मनिश की उची गई है लेकन लाइफ उची नहीं गई है लाइफ का मतलब जो लाइफ का सुख और सांती है उसमें तो मनश उचा नहीं गया है नहीं लाइफ के सुख शांती की स्टेज और यी दुख शांती की और बरती जा रही है तो इसे सिद्ध होता है कि जो मनश को चीज चाहिए उसमें नीचे होते जाते हैं उसकी अंधिकार है बाकी तो बले हैं क्यों नहीं और ताकत में मनश क्यार नहीं अभी देखो घर बैठे उधर बात करते हैं इधर देखते भी हैं टेल्वियन, रेडियो फलारा फलारा ये सबी चीजें भले कितनी भी मनश के ये सबी सुख के या ये सबी बातों से मनश और तो फिर भी वो जो लाइफ का सुख और शान्ती कहें वो तो चीज नहीं रही है वो उसकी अंधिकार इसलिए कहते हैं आज इनसान सब अंधिरे में किस अंधिरे में इस चीज के अंधिरे में उसकी अभी रोशनी उसकी अभी चीज का पता नहीं लगता है कि वो चीज हमारे लाइफ में जिसमें हम सदा सुखी रहें वो कैसे प्रापत रहें बहले आज देखो रोगों के लिए कितने इलाज, कितनी, सभी बातें भी कितनी आगे बढ़ती, लेकिन फिर लोग भी तो साथ-साथ बढ़ते जा रहे हैं, तो हमारे लिए दुख शान्ती भी बढ़ता ही जा रहा है, तो इसे शिद होता है कि वो जो चीज, जिस जीज का लिए हमको लाइफ मे चाहिए सुख की, वो हमें नहीं मिल पा रहा है, इसलिए कहते हैं, उसके हम अंधेरे में अभी तुँआ, जिसको बलाते हैं कि तुँआ उस चीज की रोशनी दे, कि हमारे लाइफ में ये जो अंधिकार, अंधिकार कहो या तुख शान्ती कहो, तो सुख शान्ती की अंधि कि हमको प्रेक्टिकली सुख शान्ती कैसे मिले, उन चीज की जो हमारे में अंधिकार हैं, वो आकके हमारी दूर कर, तो देखो उसके लिए उसके लिए तो परमात्मा को पुकारते हैं, उसके लिए कोई इंसान को नहीं पुकारते हैं, या इंसान इंसान को उस चीज के लि हैं और जिनों कोई समझते हैं वो भी हमको पार करेंगे इंसानों में तो सब आ गए ने तो सभी का आगे कि हम सब जो भी इंसान है यहां सब उस चीज के अंधिकार में हैं प्रेक्टिकली जो सुख शानती की चीज है लाइफ के लिए वो हमें नहीं मिल पा रही है अभी तु जम्याइसे नहीं यह आखे नहीं है देखने के लिए इस पदार्सों को और इस अभी बातों को देखने के लिए यह आखे बले हैं लेकिन वो नेत्र नहीं है जिसको ग्यान नेत्र का जाता है अंग्रेजी में भी का जाता है थर्ड आय आउफ विज्डम तो वो हमको किस व यहां निकल नहीं आएगा जो चित्र कारों ने चित्रों में वेर्टका करके तीसरा नेत्र यहां दिखलाया हैं कई देखलाया in डेखाओं के उपर कम चॉपते हैं फिर्फ इतीन आख वाले कभी मनुश थे यह सबी जो चित्रों में भी अलंकार है इनी का भी अर्ट समझना है कभी तीन आखे मनश को होती नहीं बहले देखता हो कोई भी हो मनशी देखता है और मनशी ही असुर है वो है मनश की क्वालिफिकेशन बाकि ऐसे नहीं है उसे कोई मनश के सरीर की बनावट जो है वो बदल देखता होंगा तो चार बुजए आ जाएंगी या तीन आखें आ जाएंगी या असुर है तो उसमें कुछ और बनावट की फरक पर जाएंगा नहीं मनेश डिस्क्वालिफाइड है तो उसको का जाएगा असुर और क्वालिफिकेशन्स में जबी सर्व गुन संपन सोला कला संपुरन संपुर निर्विकारी है तो वो क्वालिफिकेशन्स की बात है सभी देखता है बागी शरीर की बनावट में नहीं लेकिन उसके क्वालिफिकेशन्स में फरक्ष जरूर पड़ता है जिसको पवत्र अपवसर कहो या गोना के संपन कहो या कहो किया भिरिष्ट आचार अचार यह सभी जो अखे तो आच्रन के उपर है यह सभी चीजें भी समझने की हैं बाकि कभी मन इसको चार बुजाएं या तीन आखे या यह सभी चीजें होती जने चार बुज़ा का भी हर्थ है जो पुराने है वो तो समझते हैं चार बुज़ा का भी यह हर्थ है तो ये दो बुज़ा नारी की दो बुज़ा नर की नर नारी जब ही पवत्र है तो फिर रहा वो दिखलाबे नी चत्रबूज़ का double crown kingdom का symbol तो ऐसी राजाई थी और उस राजाई में सभी नरणारी सुखी थे, जब यह पवत्र थे, तो संसार ऐसा था, ऐसा संसार में सब सुखी थे, तो वो दिखलाएवाई चत्रविच के रूप में थे, और वो जो रावन का दिखलाते हैं तक्तिष, उसका भी आर्थ है, यह नरणारी के दस सीस हैं, पांच विकार इस तरी के, और पांच विकार पुर्श के, तो मिला करके के दस सीस रख लिए, तो नरणारी जब यह पवत्र है, तो संसार ऐसा दुखी है, और जब नरणारी पवत्र है, तो संसार सुखी है, तो वो पवत्र का सिंबल है किस बात का इनों का अर्थ है बागि ऐसे नहीं कि मनिश कोई तचीस वाले या तीन आखे वाले या चार बुजए वाले या तीन सुर वाले ऐसे जो चित्र दिखलाते हैं मनिश की कोई बनावट में फरक नहीं करता है हाँ इतना जरूर है जब ही मनुष्पवत्र है वह नेचरल हेल्दी है और उसका बनावट पीचर नेचरल ब्यूटी आदी यह सभी इसका फरको सकते हैं बागी ऐसे नहीं है कि उसमें कोई तीन आखे या कोई तीन स्र यहां को चैसी बनावट का नहीं तो यह भी सभी चीजो को समझना है तो अभी बाग कहते हैं कि देखो यह थर्ड आया ओफ विस्दम अथा ज्यान का नेत्र अभी उसको कुकाते हैं कि तूं आ ख़के दे तो ज्यान का नेत्र दे अथात वह समझ दे नौलेज दे कि अभी हम कहते सदा सुख शांती प्राफत करे हम सब इंसान अभ से फिर भी वोई चीजें बनती जा रहें जिसे और ही हमारी दुख प्रापत करने की देखो यह सब बाम साथी यह सब देखो क्या चीजे नहीं तो यही शाइन अगर अच्छी तरह ऐसे उपियोग में काम में अच्छी तरीके से लगाया जा तो बहुत इस चीजों से सुख का मिल सकता है पर तो बुद्धी है नहीं अभी है तो उस बुद्धी से कामी उल्टा हो रहा है इसको ही का जाता है विनाश काले विप्रीत बुद्धी तो अभी जो विनाश का काल है यानि काल का जाता है समय को अभी यह टाइमी विनाश का है तो उसके द्वारा बुद्धी में से कामि उल्टा चलता है तो देखो बुद्धि से कामि उस उसे वह निकलता है कि दुनिया का नाश कहते हो कि अभी है विनाश काले विपृट बुद्धी विपृट किसे यानी परमात्मां से विप Corporidill कि यानी पृट नहीं पबी प्रीत नहीं ऐसी बुद्धी हो गई है प्रीत नहीं है तो फिर क्या हुआ फिर वो गई माया से प्रीत पर मात्मा से प्रीत नहीं है आये माया से, माया का जाते हैं पांच विकारों को कहीं विचारे इसी को भी नहीं समझते हैं माया, कहीं समझते हैं ये शरीर है न जो भी हमेश आखों से देखते हैं ये माया है, ये शरीर भी माया है, ये संसार भी माया है, ये धन संपती भी माया है, पर तुमाया इसको नहीं कहेंगे, धन संपती तो देवताओं को भुषी, सरीर तो देवताओं का भी था, और संसार में तो देवताओं भी थे, फिर क्या वो माया थी क्या, नहीं, माया का जाता है पांच विकारों को, विकारी माया है, वाकि कोई सरीर माया नहीं, सरीर में तो देवताइ भी थे, पर तुन के पास माया नहीं थी, धन संपती तो देवताओं को भी थी, पर तुन माया नहीं थी, माया का जाता है विकारों को, और माय क्या ही दुख देती है, वाकि धन संपती कोई दुख देने की चीज नहीं है, संपती तो सुख का साधन है ना, परंतु उस संपती को भी इंप्यूर, अत्वा स्टरीर को भी इंप्यूर, अपवत्र किसने बनाया है, पांच विकारों ने, माया ने, तो माया के कारण, विकार में अभी मया परवेश हो गई है अठाथ पांच विकारों की चीज़ हो गई है इसलिए बाप कहते हैं अभी इस मया को निकालो पांच विकारों को निकालो तो फिर तुमको इसी शरीर से ही और पिर तुमको संपती से ही और संसार से सदाव सुख मिलेंगा जैसे देशाओं का मेल था था। झार में थे। और शरीर भी था, संपति में थी भी। लेकिन एवर हेल्दी, इवर वेल्दी, इवर हैप्थी। तो לड़ी थे नौ, यह सुख तब ही उन्हों के पास था जब उन्हों के पास माया नहीं थी। यानि यह रावर नहीं था। पांच विकारों का इस नाश करने का है। बैस्टार के भाप सम्झाते थी माय को नाश करो। माय माना एसे नहीं निकल जाने का है। यह शंसार से भी रही जगत अनाधी है। इसको कौन चाहेंगा मिठ्षय जगत तो है परतु हाँ इसको मिठ्षय बनाया गया है विकारों के कारण मनश दुखी हुए है बाकि ऐसे नहीं है कि जगत जो है वो है ही नहीं जगत तो अनाधी है तो यह सबी चीजें तो हमको कोई जगत से या संसार से निकल जाने की बात लेकिन संसार को पवत्र बनाने की बात पवत्र भी संसार था यही तो देवताओं का जो है निशान यह पवत्र संसार के मनश थे न देवता है कोई और की तो रही है यह देवताओं की दुनिया कोई ऊपर थोड़े ही है यही दुनिया हम मनश ही देवता थे और हम मनशों का स्वर्ग कहो, हेवन कहो, यही संसार था, जिसमें हम मरशही स्वर्गवाशी थे, यानि वो टाइम स्वर्ग का था, और हमारा जनरेशन स्वर्ग में चलते थे, यह सभी चीजों को भी स्वर्गने का है, इसलिए अभी माया को मिटाना है थो नाश करना है, तो उसका मतलब है तो अभी माया को नाश करना, अथा माया को जीतना, तो उसका मतलब है विकारों को जीतना, तो माया कही जाती है विकारों को अभी विकारों के कारण ही ये सब चीजे हमको अभी दुख देते हैं, क्योंकि ये धन भी अभी विकारी कर्म के हिसाब से होने के कारण उससे भी क्यों नहीं होता था क्यों निर्विकार के बल असे बना हुआ था अभी विकारों के उसे बना हुआ है इसलिए उसमें से दुख मिलेंगा तो हर चीज अभी विकारों के संगतें बनी हुई होने के कारण हर चीज से दुख मिलता है तो अभी संसारी विकारों के संबंद का हो करे तो माया के कारणी अब इसको निकाल। जैंसे निकले प्रमार्ट संसार की बने इसके लिए देखों इसको बुलाती हो चाछ मोड़ा कोज के-खोज के शुक्ण योगने जाती है। उतना हो रही उससे दुख्ष क्योंकि हमारी तो अभी है नीचे की स्टेज जाने में ना इसलिए उस पुद्धी से काम ही इल्टे चलते हैं इसलिए बाप कहते हैं अभी तेड़ी उसी सत्य बात को अभी पा नहीं सकती है उससे बुद्धी में आएगा ने कि तेड़ी तो गुद्धी अभी तमो परदान हो चुकी है ना इसलिए अभी मैं जब आता हूं तभी आका करके फिर तुन को राइट बात समझाता हूं और व िए अभी अपने को यह क्या मिला है ज्यान नेत्र के सानेह नेथ्य तु तिसना नेत्र है हाँ और वै देखो हम यह हर डाया विच्डव और रही है तो बयर्क ज्यांका नेत्र हमारे पास हैं यह साओं कर बनांक्रений ब्रहमन हो नण ह les deux sep के उनक मांगा अपना पाउख़ा तो अभी मानों हो गए ब्रह्मान, अभी कौफिरता को अपनाया है तो अभी हो गए ब्रह्मान, तो अभी देखो ब्रह्मानों को तीछरी आख है, और देखता है तो फिर प्रालबद है, वो तो फिर हम जवजाकर के फीचर में, वो कम्प्लीट प्रालबद पाएंगे, तो द यह अभी जो हम ग्यान ले रहे हैं हमारे को हम मनिष हो गए न हम अभी हम ब्रह्मन कहलाएंगे मनिष पहले शूद्र थे, अभी हम शूद्र से ब्रह्मन हुए हैं, यानि हम पर्मात्मा की मुखवनसावली, जो पर्मात्मा ब्रमातन द्वारा बैठकर करके ये मुख़ से नौलेज दे रहा है, उस नौलेज से हम पैदा हुए हैं, तो उसको का जाता है मुखवनसावली, तो अभी देखो ऐसे मुखह से आदमी निकल आएंगे, आगे ऐसे समझते हैं, मुखह से आदमी निकले थे, पर तो नहीं, मुखह से, हम अभी देखो, मुखह द्वारा जो knowledge मिल रहा है, उससे ये purified बन रहे हैं, तो अभी हमारा ये नया जनम हो गया, अभी हुए ने आपका ऑफ़े में रहे हैं, पिर जाकर करके देवता बनेगे, तो अभी तीसरा नेट्र किसको होना चाहिए, ब्रमनों को अभी जनम होना की बात है पीछे तो ज्ञान की बात शीकवा रहेंगी, तो ध्रमनों को यह तशी जो भी अलंकार है, जी ढहन है तो भी जनम हो को संक, जक् ज्ञानता तो इसको शंक भी कह सकते हैं और भक्ति मार में हमने यह चीजें रख दी हैं और गदा वह भी है यह पांच विपारों के उपर हमने एकदम लगाई है उसको उपर अपना लगा थी है जोर और वह चकर भी है यह यह गोल्देन शिल्वर कॉपर एंड आइरन एज है कि चार युगों का कैसे हम पहले-पहले सो देवता है थे पर कैसे फिर नीचे आए अभी नीचे आ करके अभी फिर बाप आया उचा उठाने के सारा चकर जो हमने अभी अपना चकर पूरा किया है वो यह श्वा दर्शन चकर यानि श्वा को अभी दर्शन अथा शाख्याक का हुआ है किमिले में बाप मरा मैं करना तो आपकार विद्रशन चकट का पता चला है को स्वा दर्शन चकर फिरता है ददी में अथा चलता रहता है, खरा तो नहीं है, चलता रहता है, यानि स्थ्वा माना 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 चलता रहता है, य यह है श्वदर्शन चक्कत, इसी को जितना जितना याद रखेंगे हम सो थे, अभी फिर नीचे आए, अभी फिर उजा जाना है, तो जितना यह बुद्धी को फ्राते रहेंगे, तो हां उसे तुमारे विकार जो है, वो करते हैं, वो करते हैं, वो करते हैं, वो करते हैं, वो तो आत्मावी पवत्र शरीवी पवत्र स्रम देखा थे, तो जिसना ये चीज बुद्धी में गुंती रहेंगी, यानि स्वादर्शन चकर, तो इतना आप तुमारे विकार जो है ना, नाशोते जाएंगी, तो अर्थसल ये है, पर उन्हों ने बैर्शा करके, वो एक उसको उसमें ले गए है, वो गुमाते थे हैं, कोई दुश्मन के पास बेचे थे, उसका गला कार्टी आता था, ऐसे ऐचास्तरों में तुद्ध, तो आचे ने, दुश्मन ये ही विकार, तो इसी नौलेज की आदाशे हमारे विकार नाश होती है, तो स्वादर्शन चकर का भी शंक का भी ये हैं, और वो गदा का भी रखा है, पास बेकारों के उपर हां, और वो जो पदम दिया फूल दिया ना, ये भी हैं, प्रिविर्टी का, कि कमल फूल समान, वो कमल का फूल होते हैं, वो पानी में होते भी, पानी का सप्रिश उसके उपर नहीं लगता है, तो मि तो यह है अपना आदर्श कि हमारे लाइफ का आदर्श क्या था और कैसे हमारी प्रिविर्टी का आदर्श रूचा था यह सभी इनका है लेकिन वह भी सब बागी देवताओं को यह संग चकरगदा यह लेका कोई भूंते थे यानों के हाथ में थे यह सभी चित्रकारों ने बैठ करके वो कैसे दिखलावे कि इनों के ज्यान था यानों की माया के उपर जीत थी यह सब कैसे दिखलावे तो चित्रों में बैठ करके वो निशान रखे बाके ऐसे नहीं है कि ऐसे कोई देखाएं चार बुजाएं वाले थे और वो लेकर के गुंते-फिरते रहते थे अशी कोई बात नहीं थी तो यह सबी चीजें समझने की हैं कि नहीं देखता है भी मन इस्थे दो बाहे वाले इसलिए अपना करेक्षितर भी बनाएं दो बाहें दी हैं देखो नहीं तो श्री नाराण श्री लक्षमी को बहुत मंदरों में वो देते हैं चार बुजाएं लेकिन इसको दोनों को मिलाएंगे ना लक्षमी को पीछे करदो उसकी दो बाहें दिखाई पड़ेंगे आपको दिखाया होंगा कभी आप देखिया है चत्र बुज का हाँ दिखाएं आपको चलो आओ देखाते हैं चत्र बुज का कैसा झो निकाला है उस दोनों एक लंब तो बुजा लक्षमी की, वो दो बुजा नाराय की, इसको शंक चकर कदा पतम देदो, आप लोग फोटू निकालेंगे, तो दिखाएं, अभी लक्षमी तुम आगे जाएंगे, तो लक्षमी चत्रबुज दिखलाएंगे, तो नाय तो लंगी है, तो पीचे हो जाएंगी, औ अज़र में है कि लक्षमी चत्रबुज नारायन चत्रबुज इसका चित्रकारों ने फोटू साखिया, तो दिखाएंगे, कोई मनश है, ये कंबाइंगे, लक्षमी नारायन का फोटू निकलाएंगे, तो ये सबी चीछें समझने किया, इसलिए पर तो ऐसे कंबाइंगे, बवस्र नारी कैसे बने, किस धारनाओं से, वो धारनाय के बैसरती ये अलंग कार्ट जित्रों में दिखलाएं, वाई शंक, चक्र, गदा, पदम जुनोंने धारन किया, वो ये ऐसे बने थे, भाभी धारन किया है, ने शंक, शंक, शंक का मतलब है, जो ये सुनाय नाले, प आरे को शंक, चक्र, गदा, पदम धारी बनना, तो बनना अभी है, ब्रह्मानों को, अभी से बनेगे, तो देशा बनेगे, तो करेंगे, तो तो पाएंगे, तो ये सबी चीजें समझने के किसका प्रेक्टिकल ये जब और क्या है, अच्छा, अभी ताइम हुआ है, आप ल